तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पत्थर की अलवारी पर बार्ड रॉप कैसे बनाते हैं वो बताने वाला हूं तो दोस्तो वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखें और अब यह आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इसी तरह के वीडियो आपको मिलते रहें तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं यह जो पत्तर के अलवारी बनी हुई है इस पर जो बार्डरोब को तैयार करना है तो दोस्तों सबसे पहले इस पर फ्रेमिंग करेंगे तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं 19 mm की पलाई को 3 इंची की पट्टियां घाटके फ्रेम को तयार किया हुआ है फ्रेम हमारा तयार हो चुका है फ्रेम को अब हम जो है अलबारी पर सेट करेंगे तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं फ्रेम को जो है अलबारी पर हमने सेट कर दिया है अभी इसके जो उपर का हिस्सा है और जो साइट का हिस्सा है इस पर फ्रेमिंग बाकी है तो दोस्तो अब इस पर जो है फ्रेमिंग तैयार करेंगे और उसको सेट करने के बाद जो है सनमाई का को फिष्ट करेंगे तो दोस्तों अभी मैं आपको जो एफ पास से दिखाता हूँ किस तरी के से जो एफ रेम को सेट किया हुआ है तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं हमने जो ऊपर की साइट का भी प्रेम तैयार करके जो एफ सेट कर दिया है अभी इस पर जो एफ बीच के कुछ हिस्तों में प्लाई वगरा लगनी वाकी है इसके बाद जो हम सनमाई का काम स्टार्ट करेंगे तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं लगबग प्लाई सभी जगा लग चुकी है अब इसके बाद जो है फनैसिंग करके सनमाई का को पेश्ट करेंगे तो दोस्तों उमीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो फसंद आई हो दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो लाइक कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि इसी तरह के वीडियो आपको मिलते रहें तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं हमने सनमाई का को पेश्ट कर दिया है जैसा कि आप देख रहे हैं भाइट और ग्रे कलर का कॉमिनेशन मिक्स किया हुआ है और इस पर जो है बने में का सेंचुरी कंपनी का माई का लगाया हुआ है अब इसके बाद जो है पल्ले वगेरा रेडी करेंगे और उन पर जो है माई का लगाएंगे तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं पल्ले वगेरा रेडा शेट कर दिए हैं और इन पर अब जो है हैंडल अगरा लगना बागी है तो दोस्तों इसकी वीडियो में आपको कम्प्लीट जैसे ही कम्प्लीट हो जाएगा उसके बाद दूंगा तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करें करें